We start with our first practicals of taxonomy. इसमें हम आज करने जा रहे हैं catharanthus roseus. जैसे मैं आपका टेक्सोनॉमी का पेपर ले रही हूँ तो मैं उसी के प्रैक्टिकल्स आपको बता रही हूँ। तो हमारा catharanthus roseus का जो कॉमन नेम है वो है सदाबहार, और ऐसे इसे मेडागास्कर प्रिक वाइन पेरीविंकल भी बोलते हैं, ठीक है। अब हम आप यहाँ देख रहे हैं एक इमेज है जिसमें उसका पूरा क्लासिफिकेशन लिख रखा है। ये मैंने साइट से लिया है, इंटरनेशनल टेक्सोनॉमिकल साइट, जिसमें इसका पूरा एकदम एग्जैक्ट क्लासिफिकेशन इन्होंने डिस्क्राइब किया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं किंगडम प्लांटी में आता है, इसकी सिनोनिम्स विनका रोज़ा भी बोलते हैं, और इसका अलग-अलग जगह अलग-अलग नाम इसका बोले जाते हैं। और इसका क्लासिफिकेशन हम लिखते हैं तो सबसे पहले क्या है कि आवृत बीजी होंगे, मतलब इसका जो फ्रूट है वो ओवेरी से कवर होगा, तो इसे एंजियोस्पर्म में ग्रुप में रखा गया है। फिर इसमें जो आपका वेनिएशन है वो रेटिकुलेट वेनिएशन है, तो डाइकॉटिलेडनी में रखा गया है। इसका उपवर्ग है वो है गैमोपैटली, क्योंकि इसके दल साथ में रहते हैं, that is calyx and corolla. Then इसकी अंडाशय है वो दो, मतलब टू कार्पल्स प्रेजेंट है, तो ये बाइकार्पलरी में आएगा सीरीज़ में, इसकी सीरीज़ है बाइकार्पलेटी। ऑर्डर है इसका जेनिटेल्स। और एपोसाइनेसी की मैं करेक्टर आपको बता रही हूँ कि इसकी सिंपल लीव्स होती है, अपोजिट होती है, और इसमें एक्सिस्टिपुलेट होती है, और इसमें जो इन्फ्लोरेसेंस है वो साइम होता है, और जो आपके एंड्रोशियम होता है वो साल्वर शेप होता है, गाइनोशियम आपकी बाइकार्पलरी होती है, फ्री सेंट्रल होती है, और इसमें जो इसका फ्रूट है वो फॉलिकल होता है, ठीक है। नाउ वी स्टार्ट. ये पिक्चर मैंने campus से ली है। अब सबसे पहले हम देखेंगे इसका हैबिट कि कितने वर्ष में इसकी लाइफ साइकिल होती है। तो ये सदा रहता है, इसलिए इसे सदाबहार बोला जाता है। इसकी हाइट बहुत छोटी है तो इसे हम हर्ब की कैटेगरी में रखेंगे। देन आप इसमें ऑब्जर्व कर पा रहे हो कि इसकी जो स्टेम है वो बहुत लचीली सी है, फ्लेक्सिबल है। तो इसमें आपके कॉलन कायमा ज़्यादा है, पैरेन्काइमा भी है और स्क्लेरेन्काइमा कम है। अब आप इसकी रूट देखेंगे तो इसकी टैप रूट प्रेजेंट है, तो टैप रूट किसका कैरेक्टर होता है आपका? डाइकॉट का। और इसका स्टेम है वो शाकी है, हर्बेसियस है, इरेक्ट है, ऊर्ध्व बेलनाकार है। यहाँ जैसे आप देख पा रहे हो, ये देखो बेलन जैसा आकार का है और इसमें लेटेक्स, मिल्की लेटेक्स प्रेजेंट रहता है। अब हम लीफ की बात करते हैं तो लीफ इसकी डायरेक्ट ब्रांच से भी अटैच रहती है और ब्रांचेस के ऊपर भी होती है, तो इसे कोलाइन और रमल दोनों बोलेंगे, जिसको हिंदी में स्तंभिक और शाखीय है। और इसका जो इस पर अरेंजमेंट होता है, अब मैं आपको अरेंजमेंट बता देती हूँ इस पर, जस्ट अ मिनट। इसका अरेंजमेंट यहाँ पे आप देख पा रहे हो, अरेंजमेंट ऑफ लीफ को हम फाइलोटैक्सी बोलते हैं। तो इसका अरेंजमेंट है वो आपका अपोजिट डिक्यूसेट है, मतलब एक दूसरे को ओवरलैप करती हुई। लीफ आपकी इसकी सिंपल है। Then इसके बाद में इसमें स्टीप्यूल प्रेजेंट नहीं है। स्टीप्यूल यहाँ पे एक छोटा सा स्ट्रक्चर होता है जिसको स्टीप्यूल बोलते हैं, तो इसमें एब्सेंट है तो इसे एक्सस्टीप्यूलेट बोलेंगे। और इसकी लीफ है, आप देख पा रहे हो, ये ओवल शेप की है, तो इसको बोलेंगे हम इलेप्टिकल ओवोएट। और लीफ की मार्जिन पूरी है तो इसको हम बोलेंगे एंटायर। और ऊपर छोटा सा, ऊपर छोटा सा यहाँ देखिए, यहाँ ऊपर छोटी सी एक टिप निकली हुई है, इसे म्यूक्रोनेट बोलेंगे। Then इसमें आपका वेनिएशन है वो मिडरिब चारों तरफ, मिडरिब बीच में है और उसकी चारों तरफ शिराएँ जा रही है, तो ये आपका हो गया रेटिकुलेट, यूनिकोस्टेट रेटिकुलेट वेनिएशन और इसमें लेटेक्स प्रेजेंट रहता है। और अब हम इसके इन्फ्लोरेसेंस की बात करते हैं, तो इसका इन्फ्लोरेसेंस ये देखो, इसमें एक टॉप मोस्ट में फ्लावर प्रेजेंट होता है तो इसको हम बोलते हैं सॉलिटरी एक्सिलरी, एकल कक्षीय। और या पत्ती होती है इसके कभी-कभी साइड में, इसके साइड में एक पत्ती प्रेजेंट होगी, वो भी पेयर में प्रेजेंट होगी, दो पत्तियाँ एक साथ उस फ्लावर के साथ लगी हुई होगी। देखो यहाँ पे एक फूल के साथ दो पत्तियाँ लगी हुई है। अब आप इसके फ्लावर पे चलते हैं, तो सबसे पहले इसमें ब्रैक्ट प्रेजेंट नहीं होता, फ्लावर अकेला रहता है। ब्रैक्ट का मतलब होता है फूल के साथ एक लीफ रहना, उसको हम बोलते हैं ब्रैक्टेट। उस वो लीफ एज ए ब्रैक्ट की तरह एक्ट करती है और उसके लिए आप फ्लोरल फार्मूला में टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं B R, that is bracteate. अब इसमें जस्ट अ मिनट, हाँ, इसमें देखो नीचे आपका पेडिसल प्रेजेंट होता है, ये इसको पेडिसल बोलते हैं। और इसका पेड, ये वाला स्ट्रक्चर है, ये पूरा इसका नीचे तक जाता है, इसको हम पेडिसल बोलते हैं। और फ्लावर इसका कंप्लीट है, इसका मतलब कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम और गाइनोशियम सब प्रेजेंट है इसमें। और इसमें ये आपका हो गया male part that is androecium, ये आपका हो गया female part that is gynoecium. तो ये फ्लावर आपका हो गया बाइसेक्सुअल, समझ में आया? तो और इसमें जो लीफ का टाइप है, मतलब जो पत्तियाँ हैं वो कितनी प्रेजेंट है? पाँच, one two three four five, तो ये पेंटामेरस हो गया, ठीक है। और दूसरा ये देखो पत्तियाँ, फ्लावर्स की जो कैलिक्स है वो किसी को भी टच नहीं कर रही है, टच नहीं कर रही है, सब फ्री कंडीशन में प्रेजेंट है। तो ये सारी इसकी हो गई पॉलीसेपलस कंडीशन, सॉरी पॉलीपेटलस कंडीशन, ठीक है। अब, अब आपका फ्लावर्स है, फ्लावर का हमने देख लिया और इसकी गाइनोशियम एकदम नीचे प्रेजेंट है तो इसको हम बोलेंगे हाइपोगाइनस। और अब हम इसके कैलिक्स की बात करते हैं। अब कैलिक्स इसके कहाँ प्रेजेंट होंगे? कैलिक्स इसके ये, ये जो नीचे वाला स्ट्रक्चर है ये आपका कैलिक्स है और ऊपर वाला स्ट्रक्चर है इसका कोरोला। तो कैलिक्स इसके फ्री हैं, मतलब कैलिक्स ये रहे, ये फ्री हैं, तो इसको हम बोलेंगे पॉलीसेपलस कंडीशन। फिर और ये वेलवेट है, वेलवेट में क्या होता है, एक दूसरे से टच नहीं करते और ये अलग-अलग होते हैं। और इसके अंदर ग्रंथियाँ प्रेजेंट होती है, तो इसमें ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर, जिसको हम नेक्टरीज बोलते हैं। अब हम कोरोला की बात कर लेते हैं। ये आपका कोरोला है, कोरोला में आपके पाँच पेटल्स प्रेजेंट है। गैमोपेटलस कंडीशन, गैमोपेटलस ऊपर वाला फ्री है बट नीचे वाला यूनाइटेड है, तो हम इसे क्या कहेंगे, गैमोपेटलस कंडीशन। अब क्लॉकवाइज ट्विस्टेड, क्लॉक कैसे चलती है, ऐसे, तो ये क्लॉकवाइज ट्विस्टेड है।
और इसके जो शेप, इसके फ्लावर की जो लीफ का शेप है, पेटल का शेप है, उसको हम बोलते हैं साल्वर शेप्ड, ठीक है। और इसका कलर कौन सा है? बैंगनी आगे से और पीछे से होता है थोड़ा वाइट। और नीचे इसकी जो ट्यूबुलर नलिका है वो फूली हुई रहती है। आपको दूसरे डायग्राम में मैं बता देती हूँ, ये देखो, ये इसकी नलिका है जो फूली हुई है, ठीक है। अब हम इसके एंड्रोशियम की बात करते हैं तो एंड्रोशियम इसमें पाँच होते हैं। यहाँ पे हमने फ्लोरल डायग्राम में भी बताऊँगी आपको। यहाँ इसमें पूरे में आपके पाँच एंड्रोशियम प्रेजेंट होंगे और ये पॉलीएंड्रस कंडीशन में प्रेजेंट होंगे, यानी फ्री रहेंगे। और ये पेटल के ऊपर, मतलब ये आपका पेटल है और उसके ऊपर एंड्रोशियम प्रेजेंट है, तो इसको बोलेंगे हम एपिपेटलस कंडीशन। और एंथर होगा वो डाइथिकस होगा, मतलब एंथर को हम काटेंगे तो ऐसे दो थीका नजर आएँगे, इसको हम बोलते हैं डाइथिकस। और एंड, एंड अंदर की तरफ है ये, जैसे, तो इसको हम बोलेंगे, जैसे ये देखो, ये सॉरी, हाँ अंदर की तरफ है तो ये आपके हो गए इंटीरियर, और ये आपके कोरोला ट्यूब में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसको हम बोलेंगे कोरोला ट्यूब। अब हम गाइनोशियम की बात करते हैं तो गाइनोशियम इसकी बाइकार्पुलरी हो रही है, जैसे आपने दे, आप देख रहे हैं, और नीचे इसके सिक्रेटरी नेक्टरीज प्रेजेंट है और कार्पल इसकी लेटरली साइड में प्रेजेंट है और ओवेरीज फ्री है, मतलब ओवेरी ऐसे फ्री है, जुड़ी हुई नहीं है, ठीक है। तो आप डायग्राम में से फ्री बताएँगे। अब इसके बाद में इसका स्टाइल थोड़ा लंबा होता है, इसमें उस पर स्टिग्मा लगा हुआ रहता है, ठीक है। और स्टाइल और स्टिग्मा आपके यूनाइटेड रहते हैं। और प्लासेंटेशन इसमें मार्जिनल है, ठीक है। ये आपका प्लासेंटेशन इसमें मार्जिनल बता रखा है, मार्जिन पे आपके ओव्यूल्स प्रेजेंट होंगे और इसके पास में नेक्टरीज प्रेजेंट होगी। अब आप इसके फ्रूट होता है उसको हम बोलते हैं फॉलिकल, इटारियो ऑफ फॉलिकल्स, इटारियो ऑफ फॉलिकल्स। अब इसका सबसे इम्पोर्टेंट ये आपका है फ्लोरल डायग्राम।
अब आपका ये आपका है फ्लोरल डायग्राम, ये ये वाला स्ट्रक्चर आपका फ्लोरल डायग्राम है। सबसे ऊपर जो हमने डॉट लगा रखा है ये आपका है मदर एक्सिस, ठीक है। अब जो आउटर वाला स्ट्रक्चर है उसको हम बोलते हैं आपका कैलिक्स, बाहर ये दलपुंज, और अंदर वाला आपका कोरोला, आपका कैलिक्स जुड़ा हुआ नहीं है, फ्री बता रखा है। Then Corolla जुड़ा हुआ है तो इसको हमने यूनाइटेड बता रखा है। और इसके ऊपर आपके एंड्रोशियम बता रखे हैं, इस, इस एंड्रोशियम इससे अटैच है तो ये हो गई एपिपेटलस कंडीशन। गाइनोशियम में आपने दो कार्पल दिखा रखी है और उसके साइड में ऐसे ये स्ट्रक्चर्स है, ये आपकी नेक्टरीज है और अंदर इसका मार्जिनल प्लासेंटेशन है। तो हमारा फ्लोरल डायग्राम बनाना हमारे बहुत मस्ट होता है। अब इसका फॉर्मूला हम इससे देख के लिख सकते हैं, ई ब्रैक्टेट, ई ब्रैक्टुलेट, एक्टिनोमॉर्फिक, ये जो प्लस का साइन होता है वो एक्टिनोमॉर्फिक के लिए होता है और ये वाला होता है आपका जाइगोमॉर्फिक, और ये एक डॉट होता है, एक बड़ा सा डॉट होता है, उसका मतलब होता है मदर एक्सिस। अब बाइसेक्सुअल के लिए हमने मेल फीमेल then mail दोनों प्रेजेंट है, कैलिक्स आपके पाँच है, यूनाइटेड है तो हम इसे ब्रैकेट में डाल देंगे। Then Corolla है वो पाँच है और एंड्रोशियम उसके साथ अटैच है, एपिपेटलस कंडीशन हम बताते हैं तो ऐसे बताते हैं। और गाइनोशियम आपकी इंफीरियर है और बाइकार्पुलरी है, और ये सब आपको मेंशन करना ज़रूरी होता है। अब मैंने यहाँ पे एक चैप्टर से लिया है, वो इसलिए लिया है कि इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ आपको बता सकूँ। इस प्लांट की बहुत अच्छी मेडिसिनल प्रॉपर्टी है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये एंटी कैंसरस है, इसमें दो प्रोडक्ट प्रेजेंट होते हैं, vinblastine and vincristine, that is anti cancerous in nature. And देखो आप इसमें टाइटल भी पढ़ पा रहे हो, ये किसी का राजेश जी का चैप्टर है जिनमें उन्होंने बताया एंटी कैंसरस एल्कलॉइड्स, इसमें बहुत एल्कलॉइड्स प्रेजेंट है। जैसे आप पढ़ देख पा रहे हो उस प्लांट में टोटल कितने सारे एल्कलॉइड्स प्रेजेंट है और इन सब में एंटी कैंसरस और बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं।